2018-19 के बजट में ऑपरेशन डिजिटल बोर्ड की घोषणा हुई थी। 50 साल पहले देश में, 50 नहीं 60-70 साल पहले देश में ऑप-, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड हुआ था, क्योंकि स्कूल के रूम्स में ब्लैक बोर्ड भी नहीं होते थे, तो वो ब्लैक बोर्ड लगाए, ये उस समय की जरूरत थी। अब देश बदल चुका है, आगे बढ़ रहा है, और इसलिए हर क्लासरूम में डिजिटल बोर्ड हो ये, और वो भी इंटरैक्टिव हो, ये कल्पना इस कार्यक्रम, कार्यक्रम की है। और अभी उसके लिए हमने एक कमेटी नियुक्त की थी जिसमें विशेषज्ञ थे और प्रोफेसर झुनझुनवाला के नेतृत्व में उसकी स्टडी बनी और उनका रिपोर्ट आया। उसके आधार पर अब हम ये कार्यक्रम इस वर्ष से लागू कर रहे हैं। नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, चार वर्ष स्कूल के और कॉलेज के हायर एजुकेशन के सभी क्लासेस। तो स्कूल्स में एक लाख ऐसे डेढ़ लाख स्कूल्स है पब्लिक प्राइवेट मिलके, तो उनके सात लाख क्लासरूम्स है जहां ये डिजिटल बोर्ड आएगा, और कॉलेजेस के और यूनिवर्सिटीज के दो लाख क्लासरूम्स है। तो ये नौ लाख क्लासरूम्स में ये तीन साल में डिजिटल बोर्ड हो, ये व्यवस्था है। डिजिटल बोर्ड आज भी अनेक संस्थाओं में है, तो जहां नहीं है वहां वो लगाएंगे, और उसमें कंटेंट, मुख्य विषय जो है सभी, और जिसका स्पष्टीकरण फिल्म के द्वारा, अच्छे लेक्चर्स के द्वारा, अच्छे ट्यूटोरियल्स के द्वारा, अच्छे कंपटीशन और गेम्स के द्वारा उन संकल्पनाओं का स्पष्टीकरण दिया जा सकता है, वो ये डिजिटल बोर्ड काम करेगा। तो डिजिटल बोर्ड में देश का कोई नामी प्रोफेसर उसमें लेक्चर भी देंगे, टिप्स देंगे, लेकिन जो वहां क्लास में टीचर है वो भी क्योंकि स्टूडेंट चर्चा करेंगे वो सब सुनने के बाद, मटेरियल भी होगा, ट्यूटोरियल भी होगा और स्टूडेंट चर्चा करेंगे, उनके सवालों के जवाब क्लास टीचर्स देंगे। तो ये एक फ्लिप क्लास मॉडल के युग में हम प्रवेश कर रहे हैं और इसलिए ये बहुत बड़ी पहल है। शिक्षा में गुणवत्तापूर्ण सुधार होगा और शिक्षा के सुधार के लिए बहुत जरूरी कदम सरकार उठा रही है और ये तीन साल में पूरा करेंगे ताकि 2022 में जब आज़ादी के 75 साल होंगे तब बहुशः स्कूल्स और कॉलेजेस में डिजिटल बोर्ड होंगे और डिजिटल बोर्ड पे अच्छी शिक्षा, सबको शिक्षा, अच्छी शिक्षा मिले, इसकी ये व्यवस्था है। आज हमें ये घोषित करते हुए आनंद है कि ऑपरेशन डिजिटल बोर्ड का अभी वो जो टेक्निकलिटीज है वो ये दो तीन महीने में पूरी हो जाएगी, क्योंकि कोड ऑफ कॉन्डक्ट होता है वो पॉलिटिकल पार्टीज के लिए होता है, एडमिनिस्ट्रेशन का काम चलता रहेगा और वो पूरा करके new with the new academic year ये बहुत बड़े पैमाने पर शुरू हो जाएगा।